Assalamu alaikum everyone so in this video we are going to do the pre-term labor ठीक है pre-term labor हम किसको कहते है जब हमारे पास 37 week से पहले ही हमारे पास labor आ जाए ठीक है uterine contractions वखरा शुरू हो जाए ठीक है और जो है में fetal head जो है वो नजर आना शुरू हो जाए और सर्वेक्स जो हो टालेट हो जाए और उसकी length वखरा कम हो जाए तो उस कौम लोग प्री-term labor बोलते हैं ठीक है प्री-term labor कि हमारे पास different जो है वो factors होते हैं जो responsible होते हैं ठीक है देखो सबसे पहले हमारे पास जो है वो modifiable factors होते हो non-modifiable factors होते है modifiable में smoking हो जाएगा ठीक है इसके लावा drug abuse, cocaine बखरा हो PMI अगर 20 से कम हो जाए ठीक है और फिर non-modifiable factors में हमारे पास parity आ जाती है black woman and poor social economic status ठीक है इसके लावा हमारे पास कोई multiple pregnancy है या previous history है प्री-term labor की ठीक है और हमारे पास cervical कोई surgery होई भी है या uterine कोई anomaly है तो इसकी वज़े से हमारे पास freedom label जो होता है वो हो सकता है ठीक है अब इसके लिए ना हमारे पास एक diagnostic criteria है ठीक है अब diagnostic criteria में बेसिकली क्या होता है न देखो सबसे पहले हमारे पास हम लोग देखते है gestational age ठीक है 37 week तक जो है हमारे पास अगर labor आजाए ठीक है तो उसको हम लोग कहेंगे premature labor ठीक है अच्छा pre term labor ठीक है अच्छा अब इसके बाद ना हमारे पास इसमें uterine contractures भी होते है ठीक है uterine contractions ठीक है अब contractions हमारे पास कितनी होनी चाहिए 4 या 4 से जादा in 20 minutes ठीक है 4 या 4 से जादा in 20 minutes या तो आप 8 या 8 से जादा in 6 minutes ठीक है ये दोनों में से एक चीज़ आप consider करोगे 4 या 4 से जादा in 20 minutes या 8 और more than 8 in 6 minutes ठीक है पिर cervical आप जो है वो changes देखो तो dilatations जो है ना वो हमारे पास 3 cm से जादा होंगी ठीक है पिर लेंट देखो के ना तो लेंट आपके पास 20 mm से का आनी चाहिए ठीक है 20 mm से on transvaginal ultrasound ठीक है अब अगर हमारे पास 20 to 30 mm के बीच में आ रही है तो पिर उसके बाद हम लोग फाइब्रो नेक्टिन का लेवल देखते हैं ठीक है फाइब्रो नेक्टिन ठीक है अब फाइब्रो नेक्टिन अगर positive वार है तो मतलब कि हाँ प्रीटम लेबर आ चुक है ठीक है अब investigation पे आ जो investigation में ना हम लोगों ने basically देखो सबसे पहले हम लोगों ने transvaginal ultrasound किया transvaginal ultrasound ठीक है उसमें हम लोगों ने क्या किया length देखिए ठीक है length of cervix ठीक है cervix की length देखिए वो हमारे पस 20 जो mm है उससे कम होनी चाहिए ठीक है अगर वो 20 mm से जादा आ रही है 20 तो 30 तक आ रही है ठीक है तो पिर आपने fibronectin का level देखने है ठीक है जर वो positive है तो हम लोग कहते हैं freedom labor आ चुक है ठीक है इसके इलावा हम लोग जो है न वो देखते हैं इसके बाद इलावा हम लोग थर्ड चीज़ जो देखते हैं वो contractions को देखते हैं तो contractions को देखने के लिए हम लोग एक technique होती है जिसको हम कहते है external toco dynacometry ठीक है external toco dynacometry वो हम करते हैं ठीक है फिर इसकी treatment पे आज हो ठीक है management में क्या करना है न कि सबसे पहले हम लोगोंने patient को tocolytics दे देनी है tocolytics अब basically ये काम होता है न कि वो हमारे पस labor को prolong कर देता है मतलब labor थोड़ी देर के लिए कुछ दिनों के लिए वो हमारे पस prolong हो जाता है कि आप किसी अच्छी जगा पे आप मदल को shift करा हो जहां पे वहां पे new natal unit होता है na ICU new natal ICU वो available हो ठीक है पहली बात दूसरी बात ही है कि आप मदल को जो है वो steroid के injections लगा दोगे जिसके जरीए जहाए बच्चे की लंग की maturation हो जाएगी ठीक है तो ये दो फाइदे होते हैं इस टोकोलेटिक्स के अब टोकोलेटिक्स में हमारे पस different drugs आती है न ठीक है देखो मैं आपको यहां से बता देता हूँ देखो इसमें दो drugs होती है जो हम contraction को uterine contraction को stop करने के लिए देते हैं हमारे पस calcium channel blocker होता है magnesium sulfate होती है ठीक है एक drug जो होती है वो relaxation के लिए देते हैं जो beta 2 beta agonist है ठीक है और दो और drugs है एक हमारे पस है oxytocin receptor antagonist और एक है prostaglandin synthesis inhibitor यह दोनों drugs जो होती है यह हमारे पस यह भी tocolatics ही है ठीक है अच्छा पिर इसके बाद ना इसमें एक बात आ सकती है कि इनके side effects क्या होते है यह tocolatics के ठीक है अब देखो अगर आप magnesium sulfate की बात करो ना तो यह हमारे पस respiratory depression cause कर सकत है ठीक है अच्छा फिर beta agonist की बात करो यह calcium blockers की बात करो तो वो हमारे पास respiratory distress necrotizing enterocolitis और intraventricular hemorrhage cause कर सकते है ठीक है दोनों ठीक है फिर जो हमारे पस prostaglandins है ना endomethacin बगारा वो हमारे पस ductus arteriosus की closure करते है तो बर से पहले तो हमें नहीं चाहिए होता ठीक है तो जिसकी के इलावा हमारे पास यह जो oxytocin receptor वाला होता है यह भी respiratory distress और necrotizing enterocolitis और intraventricular hemorrhage cause करता है लेकिन बड़ा minute type cause करता है ठीक है अच्छा जी यह आपने टोकोलेटिक्स दे दीम फिर उसके बाद आप steroids देते हो steroids में आपका बेकलो मेतसोन आ जाता है और dexamethoson आ जाता है ठी we give तकरीवन 12 to 24 hours apart ठीक है अच्छा लास्ट में हम लोग antibiotics देते हैं लेकिन antibiotics हम उसी case में देते हैं जब हमारे पास जो है वो कोई infection हो ठीक है अगर हमारे पास membrane rupture हो गई तो obviously तब infection होगा DIC वगारा develop होगा sepsis वगारा हो सकती है ठीक है तो in that case हम लोग देते हैं लेकिन अगर membrane intact है so there is no need to give the antibiotics ठीक है basically stitches लगा देते हैं उस पर ठीक है अब service में जब stitches लग जाते हैं तो obviously वो dilate नहीं होता dilate नहीं होता तो ultimately बच्चा जो है वो pre-term labor में नहीं जाता ठीक है mother सही है इसके लावा हम लोग progesterone भी दे रहते हैं तो उससे भी फाइदा हो तो progesterone में मिली हमारे पास जो drug है और वो हम लोग IM देते है ठीक है वो है hydroxy progesterone के proate ठीक है hydroxy progesterone के proate ठीक है यह हो गये ठीक है that's it we're done with the pre-term labor ठीक है if you guys have any question you guys can ask thank you कि जजाकर लाख है